इंडिया और फिलिपीन्स की बीच बहुत बड़ी डिल साइन हो चुकी है और वो डिल साइन पहले ही हो चुकी थी लेकिन उसके पैसे अभी तरह क्लियर नहीं हुए थे तो भारत सरकार को ये पैसे क्लियर करा दिये गया है और भारत सरकार ने रिक्वेस्ट किया था कि इस जील कि आप पैसे में क्लियर करा दिये जल से जल क्यों और इस पे डील पे क्या हुआ है आपको मालूमी होगा ब्रंभोस ब्लस्टिक मिसाइल 30 दिसंबर तक भारत और फिलिपिन्स जल्दी अंतिम सरकारी प्रंभोस मिसाइल सौधिक अंतिम रूप दे सकते हैं फिलिपिन्स की जो नेवी है उसके लिए सुपर्शोणिक मिसालों की खरीद के लिए दोनों देशों के बीच वर्षों से बाती चल रही है अधिकारियों ने बिरस्पतिवारों की जानकारी देती है कि इस खरीद में फिलिपिन्स के साथ भारत के रनडीतिक संबंदों के आगे बढ़ाने की उमीद है फिलिपिन्स भारत फिलिपिन्स को ब्रम्भोस बलस्टिक मिसाल क्यों बेच रहा है इसके सबसे पहला रीजन तो यही है कि भारत पैसे को इसने इसको बेच रहा है भारत चाइना को क्रॉप करने के लिए बेच रहा है चाइना को कैसे भी करके हम खेर सके फिलिपिन्स जो है अगर आप देखे हैं तो दच्छनी चीन सागर में ताइवान के जश्ट नीचे है ताइवान पर जुन ढात रहता है और फिलिपिन्स जश्ट उसके नीचे है ठीक है इस खरीच से फिलिपिन्स और भारत के जो संबंध अच्छी होंगे वो तो होंगे ही ह पाकी थे कोस पैसे को भी उन्होंने क्लियर कर दिया अधिकारी ने बताया कि ब्रम्भोस सौधी बार बाची तिलगबपुरी हो चुकी है और दोनों पक्ष अगले कुछ हफ्ते में करार को अपचारी क्रूप देने के लिए तैयर हो जाएंगे ब्रम्भोस सूपर सौनिक इस टेप बढ़ा दिया है अगर फलिपिन्स के पास ब्रम्भोस मिसाइल बहुत जाती है तो कहीं ना कहीं भारत के लिए बहुत अच्छी चीज़ ऊजाएगी और भारत के थोड़ा सा इस पे जो प्रेशर है वो थोड़ा काम जा क्योंकि फिलपिन्स जो है ब्रम्भोस इं को ने हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा